देश के सुरमा विदेशी धरती पर देश का नाम रोशन कर रहे हैं। पेरिस में चल रहे पैरा ओलंपिक्स गेम में sonipat के गांव भदाना के रहने वाले धर्मवीर ने क्लब थ्रो के एफ फिफ्टी वन इवेंट में गोल्ड मेडल जीतकर देश का मान सम्मान है वो विदेशी धरती पर बढ़ाया है। इस वक्त हम धर्मवीर के परिवार के साथ मौजूद हैं। आपको हम तस्वीरों में दिखा दें कि धर्मवीर का एक अभी जो बेटा है वो हुआ है चौदह अगस्त को, और अब परिवार यह कह रहा है कि धर्मवीर गोल्ड के साथ साथ एक गोल्ड और लेकर इस धरती पर है वो आया है। हमारे साथ सबसे पहले धर्मवीर की मां मौजूद हैं, प्रेमी। आंटी, क्या कहना चाहोगे? धर्मवीर ने एक ऐतिहासिक काम है वो रचा है, इतिहास है वो रच दिया है।
ये इस पर
कितनी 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 खुशी आपको हो रही है?
खुशी तो बहुत हो रही है बेटा।
अच्छा,
हाँ, इस
क्या आंटी कब चोट लगी थी धर्मवीर को?
चोट तो उसका बारह साल हो लिए।
2012 में लगी थी।
अच्छा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। आंटी, कितनी खुशी है वो आज आपको हो रही है?
बहुत बहुत खुशी है, बहुत बहुत बधाई आपको भी दे रहे हैं हम इसके साथ साथ, और बहुत बहुत बहन भाइयों की और सबकी वो जिम्मेदारी ले रहा है, और बहुत उसकी आ-, आस में बैठे थे हम, गोल्ड मेडल की आस में थे सारे।
धर्मवीर की पत्नी हमारे साथ मौजूद है, ज्योति जी। ज्योति जी, परिवार में एक, एक गोल्ड पहले चौदह अगस्त को है वो आया, अब डा-, डायमंड है, अब एक और गोल्ड आ रहा है, कितनी खुशी आपको हो रही है?
डायमंड है। बहुत ज़्यादा खुशी है कि इसके, इससे, इसके आगे मतलब उसके आगे ये बहुत ज़्यादा बड़ी है, इसके बाद वो खुशी है।
अच्छा, तो क्या कहना चाहोगे, धर्मवीर किन परिस्थितियों से लड़कर यहाँ पर पहुंचे हैं?
हाँ,
क्योंकि दो हज़ार बारह में जब वो नहर में नहा रहे थे तो उन वो चोटिल है वो हो गए थे। उसके बाद परिवार ने एक बड़ी मुश्किल का दौर है वो झेला, और अब परिवार के साथ साथ देश को भी धर्मवीर पर मान हो रहा है।
देखो, एक नॉर्मल आदमी के लिए स्पोर्ट्स करना नॉर्मल बात है, लेकिन इस कंडीशन में स्पोर्ट्स करना बहुत बड़ी बात है। ये सभी के लिए मोटिवेशन है कि भाई देखो, इनसे कुछ सीखो। नॉर्मल आदमी को भी मेहनत करनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं।
अच्छा, कितनी मेहनत है वो कर रहे थे, दिन रात लग रहे, लगे रहते हैं। हालांकि एक दुखद खबर ये भी है कि अमित सरोहा है जो उनके गुरु हैं वो मेडल नहीं जीत पाए, केवल एक ही मेडल है वो लेकर अमित, धर्मवीर है वो आ रहे हैं।
ये ये आप बोल रहे हो कि ये उनके लिए दुखद खबर है, लेकिन मुझे पता, हमें पता है कि अमित जी के लिए भी इतनी खुशी की बात है जितनी हमारे लिए है।
किसको समर्पित है ये मेडल?
वो धर्मवीर जी के मेडल के लिए उतने खुश हैं जितने खुद के मेडल के लिए होते।
अच्छा, अभी आगे की क्या तैयारियां रहने वाली हैं, कब तक वतन वापसी है वो हो जाएगी धर्मवीर जी की?
वो सात तारीख को यहाँ दिल्ली एयरपोर्ट पे आ जाएंगे।
अच्छा, किस तरह की तैयारियां हैं उनके स्वागत के लिए है वो पूरा, पूरा परिवार, पूरा गांव, पूरा जो जितने खेल प्रेमी है वो कर रहे हैं?
वो उनके भाई एडजस्ट कर रहे हैं।
अच्छा, तो अभी खाने में क्या पसंद है धर्मवीर को, क्योंकि Haryana की धरती है, चूरमा, घी, शक्कर ये ज़्यादा पसंद करते हैं यहाँ के खिलाड़ी, उनको क्या पसंद है?
हाँ। और चूरमा और पेड़े ज़्यादा पसंद करते हैं। हाँ जी।
देखिए, परिवार में खुशी का माहौल है और परिवार का कहना है कि सात तारीख को धर्मवीर देश लौट रहा है तो उनके स्वागत की तैयारियां भी हैं, वो जोरों पर हैं। sonipat से पंजाब केसरी के लिए सनी मलिक।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।